भाई और मेनों, आज के नए भारत के सपने उतने ही बड़े हैं, उतने ही विराठ हैं, लेकिन सरफ सपने देखने से काम नहीं चलता, सपनों को साहस के साथ पूरा भी करना पड़ता है. जब आप साहस के साथ, समर्पन के साथ आगे बढ़ते हैं, तो कोई भी बाधा आपको रोक नहीं सकती। भारत का सामान्य युवा, भारत के छोटे शहर, आज यही साहस दिखा रहे हैं, यही समर्पन दिखा रहे हैं। बिस्वी सदी में जो भूमिका देश के मेट्रों सहरों ने निभाई उसी भूमिका को विस्तार देने का काम, अब हमारे आगरा जैसे छोटे शहर कर रहे हैं। छोटे शहरों को आत्मन दिर्भर भारत की दुरी बनाने के लिए ही अनेक विकास पर बहुत ज़्यादा जोर दिया जा रहा है। पस्चिमी उत्तर पुदेश के इन शहरों में तो हर वो चीज है जो आत्मन दिर्भरता के लिए हमें चाहिए। यहां की भूमी यहां के किसानों में अपार सामर्त है। पशुधन के मामले में भी यह खेत्र देश में अग्रणी है। ऐसे में यहां डेरी और फुर्ट प्रोसेसिंग से जुड़े उद्योग के लिए बहुत संभावनाय है। इसके अलावा एक छेत्र सर्विस सेक्टर और मैनुफेक्टरिस सेक्टर में भी आगे बढ़ रहा है। साथियों आधुनिक सुविधाय मिलने से आधुनिक कनेक्टिविटी मिलने से पस्चीमी उपी का यह सामर्थ और बढ़ रहा है। देश का पहला रैपिड रेल ट्रांस्पोर्ट सिस्टिम मेरट से दिल्ली के बीच बन रहा है। दिल्ली मेरट के बीच 14 लेन का 14 लेन का एक्सप्रेस वे भी जल्द ही इस ठेत्रे के लोगों की सेवा देने लगेगा। पस्चीमी उत्तर प्रदेश के अनेक जीनों को जोडने वाले गंगा एक्सप्रेस वे को योगी जी की सरकार पहले ही स्विकृति दे चुकी है। एरपोर्ट्स को रीजिनल कनेक्टिविटी के लिए तैयार किया जा रहा है। इसमें भी अधिकतर पस्चीमी उत्तर प्रदेश में है। ग्रेटर नोयडा के जेवर में आधुनिक विश्वस्तरिया ग्रीन फिल्ड आरपोर्ट से तो इस पूरे ख्षेत्र की पहचान पूरी तरह बदलने वाली है। भी अवरी जिएर भी थेक्ष झाला के लिए सद दो एना भी खश्वस्तर की उत्तर प्रोब बदलने विए तो इसमें पूरे से तो जोगी और की बदलने प्रदेश में है।